जैहिन दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ एक ख़वर मद्य परदेश्ट पुलिस के जो है एंसी सी के जो कैंडिडेट है जिनके पास सी सर्टिफिकेट है उससे रिलेटेड बहुत बड़ी ख़वर है दोस्तों देखिए इससे पहले मैं आपको और बात बताना चाहता हू हमारे जो है एसी एसेजी चैनल पे जो है आप लोगों के फ्री ऑफ कोश्ट एंपी पुलिस और एंपी एसाई की पूरी त्यारी कराई जाएगी विठ नोट्स भी दिया जाएगा अगर आप चैनल से जुड़ते हैं आप जुड़िये उससे और आप ओफ लाइन भी कोचि मैं एनसी सीमें पबले सिर्फ पांच नमबर जुड़ते थे तो हैं था यहांनिकि अगर कोई अभ्यावति साथ नमबर ला रहा रहा है तो साथ सा्ठ नमबर का हमें जो हे, 5 परषेंट एड़ होगा, ठीक है, साठ नमबर के कितना हैड होगा, 5 परषेंट, यानि कि-3 नमबर एड़ होगा, तो 60 और प्लस 3, कितने हो जाएंगे, 63, इसी हिसाब से फीजिकल में भी 5 परषेंट एड होगा, प्रप्तांग के, जितने भी पांच परसेंट का एड होगा ठीक है तो अगर मान लीजिए कि फिजिकल में कोई 80 नमबर लाता है तो 80 का 5 परसेंट एड होके कितना हो जाएगा 84 नमबर हो जाएंगे इस तरह से 84 और 63 एड कर देते हैं तो यह कितना हो 147 नमबर हो गया दोस्तों तो आपका जो है यह फायदा है अभी तक 5 नमबर होते थे अब जो है प्रप्तान के 5 परसेंट होंगे लेकिन दोस्तों मिनिमम क्वालिफाई के लिए अगर जनरल के टेगरी की बात करते हैं मैं एक जो है अनुमानित कटफ जो है वीडियो डाल चुका हूं मेरा मानना यही है कि आप जो है अगर आपको स्योटी चाहिए एकड़म सिक्योर नमबर चाहिए आप NCC के कैंडिडेट हैं तो आपको 70 सेवेंटी प्लस करना ही पड़ेगा कि सेवेंटी प्लस करेंगे इसमें 3.5 नमबर एड होगा सेवेंटी फ्री प्वाइंट फॉइफ नमबर आपके नंबर काउट की जैए जिसमें कि आपके चांसे सरेन गेए ठीक है अगर आप ऑबीसी है इस्टी एस्टी के केंड़ेट से बाकि जो है देखिए क्योंकि नंबर वेकेंसी के जो है एक लिमिट है कि इतने बच्चे को भी फीजिकल के बुलाया जाए जाती है तो आप चैनल से अगर नय है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ जुड़िए जैहिंच